Welcome students, आज हम लोग बनाएंगे क्लास 11 साइंस मैथमेटिक्स में कॉम्बिनेशन के MCQ को। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने परम्यूटेशन के MCQ को बताया था और परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन का इंट्रोडक्शन और फार्मूला वगैरह भी बताया था। ठीक, तो आज कॉम्बिनेशन का फार्मूला देखेंगे। एक बात मैं यहाँ पे बता दूँ कि मेरे पास जो बुक है एस एन दे का, ये मैंने एक साल पहले ख़रीदा था। तो इसमें जो है इस साल से जो सेमेस्टर सिस्टम जो लागू हुआ है, तो अभी जो न्यू बुक के साथ जो है MCQ जो है वो ज़्यादा दिया जा रहा है। तो वो MCQ मैं इसके बाद वीडियो में सॉल्व कर दूंगा। अभी मैं सिर्फ, चूँकि मेरे पास एक साल पहले का बुक है, न्यू बुक है, तो जो MCQ पहले दिया हुआ है पहले मैं उसको सॉल्व कर दूंगा। फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं जो एक्स्ट्रा MCQ दिया हुआ है अभी वो मैं सॉल्व कर दूंगा। ओके, कॉम्बिनेशन का फार्मूला हम लोग सबसे पहले देख ले। मैंने यहाँ पे लिखा है समराइजेशन, यहाँ पे दिया हुआ है, समराइजेशन से भी देखेंगे, फिर मैं बुक का सॉरी कॉपी का नोट्स भी बता दूंगा। तो कॉम्बिनेशन का फार्मूला, पहला फार्मूला ये है, the number of combination of n different things taken r at a time. यानी अगर हमारे पास एन डिफरेंट थिंग्स है, अलग अलग चीज़ें हैं, और अगर हम लोग एक वक्त में आर चीज़ें लेते हैं तो उसका जो कॉम्बिनेशन होगा उसको हम लोग एन सी आर लिखते हैं, यानी combination of n different things taken r at a time. और इसका फॉर्मूला ये वाला होता है, factorial n by factorial n minus r into factorial r. Okay, जो हम लोगों ने परम्यूटेशन का जो फॉर्मूला देखा था उसके फॉर्मूला में, इसके फॉर्मूला में सिर्फ इस आर फैक्टोरियल का डिफरेंस है। ठीक, ये फैक्टोरियल are जो यहाँ पे है ये कॉम्बिनेशन में आ जाता है एक्स्ट्रा। क्यों आता है उसका रीज़न बुक में भी दिया हुआ है, मैं सिंपल में ऐसे बता दे रहा हूँ। एन सी आर में ये फैक्टोरियल are रहता है और एन पी आर में जो है यानी परम्यूटेशन में factorial n by n minus r का फैक्टोरियल होता है, ये फैक्टोरियल are नहीं होता है। इसका वजह ये है कि कॉम्बिनेशन में हम लोग क्या करते हैं, ग्रुप बनाते हैं, और परम्यूटेशन में हम लोग क्या करते हैं, अरेंज करते हैं। तो परम्यूटेशन में जो भी हम लोग लेते हैं तो वो अगर हम लोग तीन चीज़ें लेते हैं वो तीन चीज़ भी आपस में अरेंज होता है। ठीक, तो इस तरह हमें परम्यूटेशन में ज़्यादा मिलता है, ज़्यादा परम्यूटेशन मिलता है। जबकि कॉम्बिनेशन में क्या हो जाता है, अगर हम लोग तीन चीज़ें लेते हैं तो वो तीन चीज़ों को सिर्फ एक ही ग्रुप समझा जाता है, वो तीन चीज़ों में जो है वो आगे पीछे होने से वो एक ही ग्रुप समझा जाता है, इसलिए कॉम्बिनेशन में जो होगा ये नंबर कम हो जाता है। तो वहीं एक परम्यूटेशन में जो ये फैक्टोरियल are, यानी अगर हम लोग आर चीज़ें लेते हैं तो वो आर चीज़ भी आपस में अरेंज होता है। कितने तरह से अरेंज हो सकता है आर चीज़ें, तो फैक्टोरियल are तरीका से अरेंज हो सकता है, इसलिए परम्यूटेशन में ये फैक्टोरियल आर एक्स्ट्रा इंटू होता है। ठीक, आ, तो अगर हम लोग कॉम्बिनेशन और परम्यूटेशन के फार्मूला में अगर हम लोग रिलेशन निकालना चाहें तो कैसे होगा कि एन पी आर का ये फार्मूला है। अगर हम लोग ऊपर नीचे फैक्टोरियल आर इंटू कर देंगे, फैक्टोरियल आर इंटू करेंगे तो अब क्या हो जाएगा कि यहाँ से यहाँ तक अगर हम लोग इस तरह से देखें ये वाला पार्ट इतना दूर तक, तो ये क्या हो गया, ये बन गया हमारा कॉम्बिनेशन वाला, ठीक। ये वाला देखें तो इसका मतलब क्या हो गया, N C R into factorial R. तो N P R equal to क्या हो गया, N C R into factorial R. तो ये N P R equal to factorial R into N C R होता है। ये दोनों में रिलेशन है, ठीक। ये यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए नंबर टू में है N P R equal to factorial R into N C R. तो परम्यूटेशन ये ज़्यादा होता है, कॉम्बिनेशन ये कम होता है, ठीक। ये कॉम्बिनेशन में तीन चीज़ें तो तीन चीज़ों का एक ही ग्रुप समझा जाएगा, जबकि परम्यूटेशन में तीन चीज़ों के ज़रिए छः अलग अलग ग्रुप बन सकता है, ठीक। तो उसके बाद हम लोग नंबर थ्री फार्मूला में आ जाएंगे। तो एन सी ज़ीरो मतलब होगा वन, एन सी एन मतलब होगा वन, एन सी ए वन मतलब होगा एन, ठीक। ये सभी क्यों हो गया, इसका सबका आप अगर खोल के मतलब अगर समझना चाहते हैं तो इसका मतलब हो रहा है हम लोग इन चीज़ों को, इन चीज़ों में से ज़ीरो चीज़ों को एक एक टाइम ले रहे हैं, यानी कोई भी चीज़ को नहीं ले रहे हैं तो वो भी एक केस समझा जाता है, तो एक समझा जाएगा। यानी इन चीज़ों में से किसी भी चीज़ को ना लेना, ना लेकर अगर हम लोग कॉम्बि कॉम्बिनेशन करेंगे, ग्रुप बनाएंगे तो कुछ भी नहीं मिलेगा, तो वो भी एक केस समझा जाएगा, तो इसलिए इसको वन बोला जाता है। एन सी एन का मतलब ये हो रहा है कि इन चीज़ों में सारी चीज़ों को लेकर के हम एक ग्रुप बनाना है, तो ये एक ही ग्रुप बनेगा। मान लीजिए पांच आदमी है और पांच आदमी में पांचों आदमी को लेकर के ग्रुप बनाना है, तो पांच आदमी में पांचों आदमी को अगर एक वक्त में ले लेंगे तो एक ही ग्रुप बन सकता है, तो ये होगा वन। एन सी वन का मतलब क्या है, मान लीजिए एन आदमी है और एक एक आदमी का ग्रुप बनाना है, तो इस तरह कितना ग्रुप बना सकते हैं, तो जितना आदमी रहेगा उतना ही ग्रुप बनेगा। मान लीजिए पांच आदमी है और एक एक आदमी का ग्रुप बनाना, एक एक आदमी का तो ग्रुप नहीं होगा, मतलब एक एक आदमी को अगर सेलेक्ट करना रहा तो पांच आदमी में से पांच आदमी में से एक एक आदमी को कितना तरह से सिलेक्ट कर सकते हैं, पांच तरह से सिलेक्ट कर सकते हैं, ये या फिर वो या फिर वो या फिर वो। तो जितना आदमी एक एक आदमी को सिलेक्ट कर रहे हैं तो इस तरह से एन मरतबा सिलेक्ट कर सकेंगे, यानी जितना आदमी। एन सी टू कैसे होगा, तो इसको इस तरह लिखेंगे N into N minus one, यानी कि यहाँ टू है तो दो मरतबा तक लेंगे फैक्टोरियल के हिसाब से, और नीचे में फैक्टोरियल टू हो जाएगा, ठीक। एन सी थ्री मतलब क्या होगा, N into N minus one into N minus two, यानी तीन है तो तीन मरतबा लेंगे, N N minus one N minus two by factorial three. ये सारा कुछ इसी फार्मूला से आ रहा है, ठीक। अगर हम आर की जगह में थ्री पुट कर देंगे तो यहाँ फैक्टोरियल थ्री होगा, और यहाँ पे पुट करेंगे तो ये ए, हम देखेंगे ये वाला आएगा, ठीक। तो इस तरह से हम लोग लिखेंगे। इसी तरह से अगर हम लोग ये एन सी थ्री वाला लिखा, एन सी फोर तब क्या होगा, ये तो है नहीं बुक में, बता दे रहा हूँ। तो फिर क्या होगा, तो हम एन से स्टार्ट करके चार बार लेंगे, N into N minus one into N minus two into N minus three. तो एक दो तीन चार, चार फैक्टर लेंगे बाई फैक्टोरियल फोर। ओके, इस तरह N C five N C six का हम लोग वैल्यू डायरेक्ट पुट करके निकाल सकते हैं, इस तरह फार्मूला ना पुट करके भी, ठीक। इसके बाद है चार नंबर फार्मूला में एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, वो है N C R equal to होता है N C N minus R. ये सब प्रूव किया हुआ है, जस्ट हम लोग इसको यूज़ करेंगे MCQ में। यानी अगर एन सी आर है तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, एन सी एन से आर को माइनस करके यहाँ आर के जगह में लिख सकते हैं। इसका बहुत यूज़ होता है, किस तरह से देखिए कि एग्जाम्पल से समझाता हूँ। मान लीजिए लिखा हुआ है टेन सी सेवन, तो टेन सी सेवन को अगर हम लोग इस हिसाब से अगर तोड़ेंगे तो हम लोग को टेन लिखना पड़ेगा, ten into nine into eight into seven into ऐसा करके कितना फैक्टर लिखना पड़ेगा, सात फैक्टर लिखना पड़ेगा, ठीक। उसकी जगह में अगर हम लोग इस फॉर्मूला को यूज करेंगे तो ये फॉर्मूला क्या बोल रहा है, एन से आर को माइनस करके नीचे में लिखो, ये एन उसी तरह रहने दो, तो दस को उसी तरह रहने देंगे और दस में से सात को माइनस करके यहाँ पे लिखेंगे। तो जब दस में से सात को माइनस करके लिखेंगे तो यहाँ कितना होगा, टेन माइनस सेवन यानी एन माइनस are के तरह। तो ये हो गया कितना, टेन सी, दस से सात माइनस होगा थ्री, तो इसका मतलब टेन सी थ्री और टेन सी सेवन दोनों सेम है, ठीक, इस फार्मूला के हिसाब से। तो इसका फ़ायदा ये होगा जब हम इसको तोड़ेंगे तो इसको तोड़ना इजी होगा हम लोग के इस हिसाब से। तो फिर इसको इस तरह लिखा जाएगा, दस के बाद कितना फैक्टर लिखना है, तीन फैक्टर लिखना है, दस इंटू मैंने दस से स्टार्ट करके तीन फैक्टर लिखना है, दस इंटू नौ इंटू आठ, तीन फैक्टर लिख लिया by factorial three, factorial three जो नीचे में थ्री, थ्री, थ्री फैक्टोरियल यानी three into two into one होता है, है ना, थ्री फैक्टोरियल। तो ये काट लेंगे तो जल्दी से आंसर आ जाएगा, फिर जो भी आए आंसर। तो ये फार्मूला हमारा बहुत काम में आएगा। अगला है पाँच नंबर फार्मूला, अगर N C P equal to N C Q हुआ, इस तरह दो हुआ इक्वल हुआ, तो या तो पी और क्यू बराबर होगा, either P and Q equal होगा, और अगर पी और क्यू बराबर नहीं है, अगर अलग अलग है, तो इन दोनों का ऐड करके एन के बराबर होगा, यानी P plus Q equal to N होगा। ये दोनों को जोड़ के क्या होगा, एन के बराबर होगा जब पी और क्यू बराबर नहीं है। या तो पी और क्यू बराबर हो जाएगा या पी क्यू बराबर नहीं होगा तो दोनों को जोड़ के बराबर एन होगा। ये सारा फॉर्मूला प्रूव किया हुआ है।
इसके बाद पाँच नंबर फार्मूला है, ये भी इम्पोर्टेंट है। N C R plus N C R minus one equal to होता है N plus one by N plus one C R, यानी क्या ये दोनों एन एन सेम रहेगा, नीचे एक जगह आर है, नीचे एक जगह आर माइनस वन, यानी इससे एक कम। तो फिर ये इक्वल क्या करेंगे, एन में एक जोड़ देंगे और इसमें जो बड़ा वाला वैल्यू है वो लिखेंगे। इसका एग्जाम्पल मैं समझा रहा हूँ एक, अभी हम लोग करेंगे एग्जाम्पल। जैसे मान लीजिए लिखा हुआ है five C three plus five C two, ये कितना होगा। तो ये फॉर्मूला के हिसाब से देखिए फाइव सी थ्री है यानी एन सी आर, और फाइव सी यहाँ पे क्या है, इससे एक कम है, देखिए आर से एक कम आर माइनस वन है, तो यहाँ एक कम है, तीन से एक कम दो है, तो ये इस फॉर्मूला के हिसाब से तब क्या होगा, तो होगा एन प्लस वन, यानी फाइव में एक जोड़ देंगे तो यानी सिक्स सी, और इसमें कौन वाला होगा, ये बड़ा वाला यानी आर थ्री, ये हो गया इसका वैल्यू। फिर इसको तोड़ के लिख सकते हैं इजीली। तो इस तरह का ये फार्मूला बहुत काम का है, ये सब प्रूफ किया हुआ है बुक में, हम लोग जस्ट यूज़ करेंगे। उसके बाद एक और फार्मूला है डिवाइड वाला है, एन सी आर बाई, ये दोनों का डिवाइड, ये दोनों प्लस था, ये दोनों अब डिवाइड अगर होता है N C R by N C R minus one, तो इसका फार्मूला होगा N minus R plus one, यानी एन से आर को माइनस कर लें, उसमें एक जोड़ दे प्लस वन बाई ये आर हो जाएगा, ठीक, N minus R plus one by R. इसका भी एग्जाम्पल हम लोग इसी तरह कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए क्या लिखा हुआ है फाइव सी थ्री और नीचे में हो गया फाइव सी टू, तो ये बराबर क्या होगा, ये इसी सेम हो गया इसी तरह का। तो ये होगा कि इससे इसको माइनस करेंगे, उसमें एक जोड़ेंगे, तो पाँच से तीन माइनस करें, five minus three plus one by three हो जाएगा, नीचे में थ्री यानी आर, ठीक। तो ये जो आएगा आएगा पाँच में से तीन माइनस करेंगे दो प्लस एक तीन, तीन बाई तीन हो जाएगा यानी वन हो जाएगा, ये इसका वैल्यू वन हो जाएगा। ओके, इसके बाद हम लोग आठ नंबर फार्मूला में आ जाएंगे। तो यहाँ जो आठ नंबर फार्मूला है वो है the total number of combinations of n different things taken any number at a time. इसका मतलब ये है हमारे पास एन अलग अलग चीज़ें हैं और उसमें हम जो है डिफरेंट चीज़ों में से taken any number at a time, एक वक्त में हम कोई भी एक नंबर को ले रहे हैं, यानी या तो इन चीज़ों में हम एक एक चीज़ को सिलेक्ट कर रहे हैं, या दो दो चीज़ को सिलेक्ट कर रहे हैं, या तीन तीन चीज़ को सिलेक्ट कर रहे हैं, या चार चार या पाँच पाँच, इस तरह करते करते एन में से एन चीज़ों को सिलेक्ट कर रहे हैं। तो इस तरह टोटल जो कॉम्बिनेशन बनेगा वो होगा two to the power n minus one. इसी को अगर हम लोग तोड़ के लिखेंगे तो इस तरह का होगा, ये बुक में दिया हुआ है इस तरह से।
एन सी वन, यानी एन चीज़ों में एक एक चीज़ को सिलेक्ट करना या दो दो चीज़ को सेलेक्ट करना या तीन तीन चीज़ को सेलेक्ट करना, इस तरह करते करते आखिर में एन में से एन चीज़ों को सिलेक्ट करना। इन तमाम का एडिशन को यानी इनके जोड़ का जो टोटल बनेगा इसी को बोला जा रहा है taken any number at a time. तो ये इक्वल टू होता है two to the power n minus one. Very important है, कंपटीशन एग्जाम में भी बहुत आता है। N C one plus N C two plus N C three plus dot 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 plus N C n equal to क्या होता है, two to the power n minus one होता है। नौ नंबर फार्मूला है कि मान ले हमारे पास टोटल इतना चीज़ है, P plus Q plus R plus dot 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 इस तरह से अलग है। इसमें से इतने चीज़ों में से of which P things are alike, यानी पी चीज़ें एक जैसा है, वन काइंड एक तरह का है, क्यू चीज़ें एक तरह का है यानी कोई दूसरा तरह का, आर चीज़ें कुछ तीसरा तरह का है, यानी मान लीजिए पी पाँच सेब है एक जैसा, क्यू मान लीजिए केला है, आर मान लीजिए नाशपाती है, यानी अलग अलग टाइप का इस तरह का चीज़ें हैं, एक एक तरह का अलग अलग है, ठीक। आ, तो टोटल नंबर ऑफ कॉम्बिनेशन बनेगा, तो टोटल नंबर ऑफ कॉम्बिनेशन बनेगा इस तरह से, P plus one into Q plus one into R plus one dot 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 minus one, ठीक। कितने चीज़ों को इसमें से ले रहे हैं, सभी चीज़ों को हम लोग इस तरह से ले सकते हैं, यानी ठीक नंबर आठ की तरह के taken any number at a time. तो ये टोटल कॉम्बिनेशन इस तरह का टोटल इतना माइनस वन होता है। किस तरह से होता है ये भी फॉर्मूला में दिया हुआ, बट ये हमारे अभी कॉन्सेप्ट में नहीं हम लोग करेंगे, बस हम लोग इसको यूज़ कर लेंगे, ठीक। अगर हम लोग इसके इसमें जाएंगे कि किस तरह से होता है तो इस तरह होगा कि देखिए जो पी चीज़ है एक तरह का, उसको हम लोग टोटल पी प्लस वन तरह से हम लोग सेलेक्ट कर सकते हैं। कि ऐसे पी चीज़ों को हम लोग पी तरह से सेलेक्ट कर सकते हैं, है ना। मान लीजिए पांच चीज़ें तो एक एक करके ले सकते हैं या दो दो करके या तीन करके, तो हम पी चीज़ों को पी तरह से सेलेक्ट कर सकते हैं। यानी अगर ए, एक करके लिए या दो करके या तीन करके, तो लास्ट में पी चीज़ों को पी तरह से हम सेलेक्ट कर सकते हैं। उसमें एक केस ये होगा कि पी में से कोई भी चीज़ सेलेक्ट नहीं हुआ, क्योंकि और भी तो चीज़ें साथ में हैं, तो जो सेलेक्ट कोई भी नहीं हुआ तो वो भी एक केस हो गया, वो एक केस हो गया तो वो भी साथ में ऐड हो गया प्लस वन, यानी पी में से किसी भी चीज़ को सेलेक्ट नहीं किया जा रहा है। और अगर पी में से पी चीज़ को सेलेक्ट किया जा रहा है तो वो पी होगा, पी प्लस वन। इसी तरह क्यू के लिए क्यू प्लस वन होगा, आर के लिए आर प्लस वन होगा, और ये सारा चीज़ों को लेंगे तो ये सारा आपस में इंटू हो जाएगा। अच्छा, फिर लास्ट में माइनस वन क्यों हुआ? क्योंकि जब इस तरह से सारे चीज़ों को यहाँ पे सिलेक्ट किया जा रहा है तो इसमें से एक केस वो बन रहा है कि जिसमें से कोई भी चीज़ को सिलेक्ट नहीं किया जा रहा है, कोई भी चीज़ को सिलेक्ट नहीं किया जा रहा है, तो कोई भी सारी चीज़ों में से किसी भी चीज़ को अगर सिलेक्ट नहीं करते हैं तो हमारा तो कॉम्बिनेशन ही नहीं बनेगा। एक केस सिर्फ ऐसा बनेगा कि जिसमें किसी भी चीज़ को सिलेक्ट नहीं किया जा रहा, तो वो केस माइनस हो जाएगा, वो एक ही केस होगा, वो माइनस वन हो जाएगा, ठीक। और अगर आपको डिटेल्स में समझना है तो ये यहाँ पे दिया हुआ है, इसको आप पढ़ेंगे अगर सही से अच्छा से तो ये चीज़ समझ में आ जाएगा क्लियरली, ठीक। यहाँ पे लिखा हुआ भी मैंने समझा दिया। और दस नंबर में है कि जो एन सी आर होता है इसका ग्रेटेस्ट वैल्यू कितना होता है। ये एक तरह का क्वेश्चन होता है कि इसके ग्रेटेस्ट वैल्यू कब होगा, यानी आर का किस वैल्यू के लिए ग्रेटेस्ट वैल्यू होगा। तो देखिए अगर एन अगर इवेन नंबर है, एन अगर इवेन नंबर है तो इसका जो ग्रेटेस्ट वैल्यू क्या होगा कि जब हम आर जो है एन का आधा लेंगे, यानी R equal to N by two होगा। मान लीजिए एन है दस, तो हम लोग इसका जो सबसे ज़्यादा वैल्यू आएगा वो होगा जब हम आर लेंगे दस बटा दो यानी पाँच, यानी ten C five, ten C five में ग्रेटेस्ट वैल्यू मिलेगा इसका। या ऐसा हो सकता है ना टेन सी वन छोटा वैल्यू मिलेगा, ten C two, ten C three, इस तरह से। तो जो सबसे ज़्यादा वैल्यू मिलेगा वो कब मिलेगा, टेन सी फाइव में मिलेगा, ठीक। लेकिन अगर एन ऑड नंबर है तब इसका जो ग्रेटेस्ट वैल्यू मिलेगा तो कब मिलेगा, जब हम आर लेंगे N minus one by two, यानी जो एन है अगर ऑड नंबर है तो उसमें से एक माइनस करके फिर उसको दो से डिवाइड करेंगे, या फिर उसमें एक ऐड करके फिर दो से डिवाइड करेंगे। जैसे मान लीजिए एन मतलब ग्यारह है तो ग्यारह में से एक घटा दें दस, दस बाई टू यानी पाँच होगा, या फिर ग्यारह में एक जोड़ दें तो ग्यारह प्लस एक बारह, बारह बाई टू करेंगे यानी छः होगा। तो आर के जगह में जब हम छः लेंगे या पाँच लेंगे तो फिर इसका वैल्यू सबसे ग्रेटेस्ट वैल्यू मिलेगा, सबसे ज़्यादा वैल्यू मिलेगा। तो यहाँ तक तो दस नंबर तक फार्मूला है, लेकिन और भी फार्मूला है जो इम्पोर्टेंट है, जो हम मेंशन नहीं था, ये पाँच नंबर यहाँ फार्मूला है। रेस्ट्रिक्टेड कॉम्बिनेशन कि मान लीजिए एन चीज़ें हमारे पास है, इसका कॉम्बिनेशन बना रहे हैं, आर चीज़ों को एक वक्त में ले रहे हैं, एट ए टाइम ले रहे हैं, लेकिन उसमें P particular things always occur, इसमें पी पार्टिकुलर चीज़ हमेशा आएगा, हमेशा उसमें रहेगा, ठीक। तो फिर इसका कॉम्बिनेशन होता है, चूँकि पी पार्टिकुलर चीज़ हमेशा रहेगा तो पहले एन माइनस से पी, एन से पी माइनस करेंगे, कॉम्बिनेशन लेंगे, आर में से भी पी माइनस करेंगे, ठीक। यानी जब अगर पी पार्टिकुलर चीज़ हमेशा आएगा तो N minus P C R minus P होगा। और अगर ये पी पार्टिकुलर चीज़ कभी नहीं आएगा, नेवर होकर अगर होता है, कभी नहीं आएगा उस कॉम्बिनेशन में, तो इसका फॉर्मूला होगा N minus P C R, यानी यहाँ पे माइनस नहीं करेंगे, सिर्फ यहाँ माइनस करेंगे, ठीक। अब हम लोग आ जाते हैं MCQ पर।
ये हमारा एक्सरसाइज सेवन बी है, पेज नंबर तीन सौ पैंसठ है। पहला MCQ है N minus one C R plus N minus one C R minus one equal to क्या होगा। ठीक है, यहाँ आप देख रहे हैं ये दोनों सेम है, यहाँ एक मरतबा आर एक मरतबा आर माइनस वन, तो ये जो है उस फॉर्मूला के तरह हो जाएगा, यानी ये जो इस फॉर्मूला के तरह हो रहा है ये वाला N C R plus N C R minus one, तो ये कितना होता है, जब ये एक आर है और यहाँ एक कम है उसमें से, तो इसमें एक जोड़ देंगे और यहाँ पे सी जो बड़ा वाला आर है ये लिखेंगे। ठीक, तो इसका हिसाब से अगर हम इसको करेंगे तो फिर क्या होगा, N minus one N same same है, तो इसमें एक जोड़ेंगे तो एन माइनस वन में अगर एक जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा, है ना। एन माइनस वन में अगर हम एक जोड़ देंगे तो ये कट जाएगा, एन हो जाएगा, और ये क्या होगा, आर हो जाएगा। तो फिर इसका आंसर होगा एन सी आर, यानी ऑप्शन सी सही होगा। ठीक, उसके बाद दो नंबर में बोला है ये दिया हुआ है N P R equal to X into N C R, तो बोला एक्स का वैल्यू क्या होगा, ये तो वो सेकंड वाला फॉर्मूला है कि एन पी आर और एन सी आर में क्या रिलेशन है कि यहाँ पर एन पी आर क्या होता है, factorial R times N C R होता है, तो यहाँ पे फैक्टोरियल आर होगा एक्स के जगह में, तो एक्स मतलब क्या होगा, फैक्टोरियल आर, तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा डी। इसके बाद तीन नंबर में है ये दिया हुआ है, यहाँ से बोला के का वैल्यू निकालो, तो इसको तोड़ेंगे हम लोग, इसको तोड़ेंगे तो क्या होगा, तीन बार लिखना पड़ेगा, फैक्टर सी थ्री है ना, तो N into N minus one into N minus two by नीचे थ्री यानी थ्री फैक्टोरियल लेंगे, इक्वल टू ये वाला, और ऊपर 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 में कैंसिल करें, C C A sorry N N N minus one N minus one N minus two N minus two, तो इधर कितना हो गया one, one by factorial three माने सिक्स होता है, वो फैक्टोरियल थ्री मतलब क्या होता है, three into two into one यानी सिक्स होगा, तो के इक्वल टू क्या हो गया वन बाई सिक्स, यानी इसका करेक्ट ऑप्शन डी होगा। चार नंबर में बोला है एन सी पी बराबर एन सी क्यू और P not equal to Q है, तो बोला एन माइनस सी बराबर क्या होगा। तो जब बोल दिया कि पी और क्यू बराबर नहीं है तो फिर हम लोग अभी जो फॉर्मूला हम लोगों ने सीखा कि ये दोनों को जोड़ के एन के बराबर होगा, तो ये दोनों को जोड़ के एन के बराबर होगा, तो यहाँ से एन बराबर क्या हो जाएगा, घुमा के लिखेंगे पी प्लस क्यू और इधर माइनस पी है तो माइनस पी, पी को इधर कर देंगे लेफ्ट साइड में, तो एन माइनस पी बराबर क्या हो जाएगा, क्यू हो जाएगा, यानी ऑप्शन एन माइनस पी बराबर क्यू, यानी ऑप्शन सी सही होगा। ठीक, ये ऑप्शन सी चार नंबर में ऑप्शन सी क्यू। नेक्स्ट है पाँच नंबर में, मैं क्वेश्चन का भी pdf फाइल और आंसर सॉल्यूशन भी pdf फाइल डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। ओके, पाँच नंबर में ये दिया हुआ है N minus R plus one into N C R minus one equal to M into N C R, यहाँ से बोला एम बराबर क्या होगा, तो देख समझ में आ रहा है या एन सी आर या N C R minus one है, ये फॉर्मूला यहाँ पे यूज हो जाएगा, N C R by N C R minus one equal to क्या होता है, डिवाइड वाला में N minus R plus one by R, जो भी अभी हमने सीखा। यहाँ से इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दे, इसके जैसा आ जाएगा। ठीक, तो N minus R plus one किससे इंटू हो जाएगा, N C R minus one से, और आर किससे इंटू हो जाएगा इसके साथ, R into N C R. ये दोनों को मैच कराई, देखिए लेफ्ट साइड वाला सेम सेम है, राइट साइड में क्या है M into N C R, यहाँ पे are into N C R, तो एम बराबर क्या समझ में आया आर, यानी एम बराबर आर होगा, ऑप्शन डी सही होगा। आप ऐसे भी कर सकते हैं कि एन सी आर इसको इधर लेके आ जाएंगे, N C R by N C R minus one, और फिर उसका वैल्यू ये वाला पुट करेंगे तो ये ऊपर ऊपर कटने के बाद आर इक्वल टू एम ही आएगा, ठीक, या एम इक्वल टू आर आएगा। छः नंबर में बोला है, छः नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। The number of combinations of n different things taken r at a time in which p particular things always occur. N चीज़ों में आर चीज़ें लेंगे एक वक्त में, इसमें पी पार्टिकुलर थिंग हमेशा आएगा, हमेशा आएगा। तो जब हमेशा आएगा तो फिर कौन वाला होगा, कॉम्बिनेशन है, N minus P C R minus P होगा, यानी ऑप्शन ए करेक्ट होगा, ठीक। और सात नंबर में वही वाला है कि n number of combination of n different things taken r at a time in which P particular things never occur. N चीज़ें का परम्यूटेशन, ये कॉम्बिनेशन, इसमें आर चीज़ें ले रहे एक वक्त में, जिसमें पी चीज़ का नेवर होकर कभी नहीं आएगा। तो जब कभी नहीं आएगा तो क्या होगा, सिर्फ N minus P C R होगा, यानी ऑप्शन बी होगा, ठीक। आठ नंबर में है, इसका वैल्यू पूछ रहा है eleven C eight plus eleven C nine. देखिए यहाँ पे आठ और नौ है ना, एक का डिफरेंस है, तो ये कैसे होगा, जब ये एक का डिफरेंस हो गया तो फिर क्या करेंगे हम लोग, वो फॉर्मूला लगाएंगे, ऊपर में क्या हो जाएगा, एक ऐड हो जाएगा और नीचे में बड़ा वाला लेंगे यानी नाइन, ठीक। कौन वाला, जो पहले हमने यूज किया था ये वाला फॉर्मूला, ये वाला N C R plus N C R minus one equal to क्या होगा, ये इसमें एक ऐड हो जाएगा वन, और इसमें सी आर लेंगे, ये आर आर माइनस वन से बड़ा है ना, तो ये ला लेंगे, तो वही वाला मैंने यहाँ पे यूज किया। तो एलेवन में एक ऐड हो गया तो ट्वेल्व हो गया, और सी यहाँ पे आठ और नौ में नौ बड़ा है, नौ लेंगे, ट्वेल्व सी नाइन। अब ट्वेल्व सी नाइन को तोड़ने के लिए हम लोग एक और फार्मूला यूज़ कर लेंगे कि नौ बार क्यों लिखे फैक्टर, बारह में से नौ माइनस करेंगे थ्री हो जाएगा, ये वाला यूज़ करेंगे। ये कौन सा फार्मूला जो अभी हमने बताया था, एन सी आर को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, N C N minus R भी लिख सकते हैं, यानी एन से आर को माइनस करके, यानी तो बारह में से नौ माइनस करेंगे तो थ्री हो जाएगा। इससे क्या आसान होगा कि फैक्टर तीन बार लिखना होगा, बारह इंटू ग्यारह इंटू दस, तीन फैक्टर लिखे बाई नीचे तीन है तो तीन का फैक्टोरियल यानी three into two into one. अब काटा काटी कर दें, तीन चौके बारह और दो दूना चार, तो two into eleven into ten, ग्यारह दूनी बाईस, बाईस इंटू दस दो सौ बीस, ऑप्शन सी करेक्ट।
इसके बाद फिर ये वाला पूछा है कि ट्वेंटी वन सी नाइनटीन कितना होगा। यहाँ भी हम लोग उन्नीस बार फैक्टर नहीं लिखेंगे, बल्कि इक्कीस में से उन्नीस माइनस कर देंगे तो दो हो जाएगा। तो बस ये लिखना पड़ेगा, दो बार लिखना होगा फैक्टर, तो इक्कीस इंटू बीस, दो फैक्टर लिखेंगे बाई नीचे फैक्टोरियल टू होगा, यानी टू इंटू वन। दो से काट दें बीस को, दो दहा बीस, दस इंटू इक्कीस दो सौ दस, यानी ऑप्शन ए करेक्ट। और लास्ट जो है दस नंबर वो है कि ten C R equal to sorry sixteen C R equal to sixteen C two R plus one. तो यहाँ से आर का वैल्यू पूछा है, तो जब दोनों इक्वल दे दिया है तो हम लोग देख रहे हैं कि नीचे में ये अलग अलग है ना, डिफरेंट, ये पी है ये क्यू है और दोनों सेम नहीं है, तो फिर ये दोनों को ऐड करके किसके बराबर होगा, एन के बराबर, यानी सोलह के बराबर होगा। तो R plus two R plus one equal to sixteen, यहाँ से कितना होगा three R equal to one को इधर करेंगे फिफ्टीन, तो three R equal to fifteen, तो आर इक्वल टू कितना होगा, तीन से काट दे पंद्रह को पाँच हो जाएगा, तो आर का वैल्यू पाँच, तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा। ठीक, तो ये हो गया हमारा दसों MCQ कंप्लीट। इसका पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा सॉल्यूशन का, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। ये दस नंबर। और इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मैं या तो लिमिट स्टार्ट कर दूंगा या फिर इसका MCQ बताऊंगा। ओके, लेकिन कोशिश करूंगा लिमिट स्टार्ट कर दूंगा। Okay, thank you very much for watching, please share to other friends.